पैन है तो सब कुछ होगा, ऐसी ही कुछ तैयारी सरकार इस बार के बजट में कर रही है। बिजनेस स्टैंडर्ड में छपी खबर के मुताबिक किसी बिजनेस से जुड़े तमाम लेन देनों के लिए अब सिर्फ PAN Card काफी होगा, पैन नंबर काफी होगा। इसके लिए फाइनेंस एक्ट में जरूरी बदलाव भी किए जाएंगे। मकसद होगा पैन को कानूनी मान्यता देना। मौजूदा समय में केंद्र और राज्य के स्तर पर अलग-अलग 20 तरीके के दस्तावेज या नंबर होते हैं जिनकी जगह एक पैन नंबर ले लेगा। सर, बिजनेस पैन में बदलाव की जरूरत क्यों है?
ऐसा माना जा रहा है कि इस बार जब बजट आएगा तो वित्त विधेयक में इसका एक प्रावधान आएगा जिसमें कि लीगल बैंकिंग प्रावधान के तहत बिजनेस पैन को को इकलौता और सबसे महत्वपूर्ण केवाईसी माना जाएगा। इसकी ज़रूरत इसलिए पड़ रही है कि कंपनियों को और यूनिट्स को अलग-अलग जगह अपना बैंकों में जाकर अपने आप को पंजीकृत कराने के लिए, सरकारी स्कीमों में पंजीकृत कराने के लिए बहुत अलग-अलग तरीके की पहचानों का केवाईसी का इस्तेमाल करना होता है। ये केवाईसी आपकी और हमारी आम लोगों की केवाईसी से अलग होती है, क्योंकि हमारे पास हम जिस केवाईसी को कराते हैं वो इंडिविजुअल केवाईसी है और ये कारोबारों की, बिजनेस की, दुकानों की, फैक्ट्रियों की केवाईसी है। अभी फ़िलहाल जो परिस्थिति, जैसा शुभम ने आपको बताया कि लगभग 20 अलग-अलग तरीकों से, से पंजीकरण किया जाता है, तो इसमें जीएसटीन है जो कि जीएसटी का टैक्स आइडेंटिफिकेशन नंबर है, टैक्स पेयर आइडेंटिफिकेशन नंबर इसको टिन कहा जाता है। इसके अलावा टैक्स डिडक्शन अकाउंट नंबर है, जो लोग टीडीएस काटते हैं उनको एक अलग से नंबर मिलता है। इसके अलावा एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन में जो में जो कंपनी का रजिस्ट्रेशन नंबर है, इस तरीके के कई सारे अलग-अलग पहचान हैं जिनके जरिए कोई कंपनी जाकर बैंक में अपना खाता खुलवाती है और लीगली अपना काम करने के लिए लायक होती है। अब जो बिजनेस पिन जारी किया जाता है, बिजनेस पैन जारी किया जाता है, उसे एक निर्धारित और अंतिम सर्वमान्य केवाईसी या पहचान के दस्तावेज के रूप में प्रमाणित किया जाएगा। इंतजार रहेगा कि बजट में इसका प्रावधान कैसे हो। बस इसमें एक दुविधा है, जिस दुविधा के बारे में शायद वित्त मंत्रालय स्पष्टीकरण देगा अगर इसे बजट में शामिल करता है, कि पैन के जरिए आप यूनिट्स की वित्तीय स्थिति के बारे में जानकारी नहीं कर सकते, क्योंकि कंपनियां अलग-अलग तरीके से काम करती हैं, कर्मचारियों की संख्या अलग-अलग होती है, तो शायद इसके प्रावधान करते समय वित्त मंत्रालय इस मामले में स्पष्टीकरण देगा। लेकिन बिजनेस पैन अब सारी कारोबारी गतिविधियों का और बैंक, खासतौर से कारोबारी बैंकिंग गतिविधियों का आधार हो जाएगा।